अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ हिजाब करना। हिजाब के लिए आपको पहले इस टाइप का हिजाब चाहिए जिसका मटेरियल थोड़ा सा खुरदुरा हो, लाइक शिफॉन की तरह ना हो, फिसलने वाला। इसके अलावा आपको चाहिए सेफ्टी पिन्स। सेफ्टी पिन्स के अलावा चाहिए हैं ये हिजाब पिन्स, मार्केट में आसानी से मिल जाती हैं। और साथ में आपको चाहिए एक अदद मिरर। तो ये सारी चीज़ें आपको चाहिए हिजाब करने के लिए। तो चलें जी हिजाब करते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है कि हिजाब को अंदर इस तरह से फोल्ड कर लेना है और एक साइड आपने छोटी रखनी है और एक साइड आपने हिजाब की बड़ी रखनी है। अब हम क्या करेंगे, अपने मास्क को एडजस्ट करते रहेंगे और साथ में इसको सेफ्टी पिन के साथ यहाँ पे सिक्योर कर देंगे। सेफ्टी पिन से हम यहाँ पे इसलिए सिक्योर कर रहे हैं ताकि हिजाब हमारा हिले ना। तो लें भाई, अब हम सेफ्टी पिन से इसको सिक्योर कर देंगे। सेफ्टी पिन ही लगाइएगा, इससे आपका हिजाब जो है वो बैलेंस रहेगा। और अगर इसके ड्यूरिंग आपका मास्क इधर उधर हो जाता है या हिजाब आउट ऑफ शेप हो जाता है तो आपने टेंशन नहीं लेनी, ये ठीक हो जाएगा। जैसे मैं अपने मास्क को एडजस्ट कर रही हूँ, आप भी बार बार करते रहें। अब आपने क्या करना है, यहाँ से मिड वाले पॉइंट पर, एग्जैक्ट इसी पॉइंट पर आपने क्या करना है कि हिजाब पिन लेनी है और उसको अच्छे से यहाँ पर अटैच कर देना है। बालों के साथ ज़रूर लगाइएगा ताकि हमारा हिजाब जो है वो पाँच छः घंटे अपनी ही पोजीशन पर रहे, फ्रंट से ख़राब ना हो। तो अगर आप इस तरह से पिन लगाएंगे कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो पिन हमारी लग गई है और हिजाब भी सेट हो गया है। तो अब हमने क्या करना है, जो हमने छोटी वाली साइड छोड़ी थी उसको हमने ऐसे हाथों से पहले अरेंज कर लेना है और फिर इसको उठाकर ऑपोजिट साइड पर रख देना है। तो ये देख सकते हैं कि लेयर्स खुद ब खुद एडजस्ट हो गई हैं। अब हम क्या करेंगे कि एक एक या दो दो लेयर्स उठाएंगे और उनको यहाँ पर पिन अप करते जाएंगे हिजाब पिन्स की हेल्प से। तो आपने बहुत ज़्यादा हिजाब पिन्स यहाँ पे नहीं लगा देनी कि बहुत अजीब सा लगना स्टार्ट हो जाए। तो आपने इस तरह से पिन्स लगानी है कि वो नज़र ना आए। तो इसी तरह बाकी की दो लेयर्स को भी हम यहाँ पे पिन अप करेंगे ताकि ये अपनी जगह से बिल्कुल भी मूव ना करे। तो यहाँ पर अब हम इसको हिजाब पिन से सिक्योर कर देंगे। तो उसके बाद हमने क्या करना है कि जो हमारी लास्ट वाली लेयर बची है उसको भी हम इसी तरह से आगे लेकर आएंगे और अपने हाथों की हेल्प से इसको भी एडजस्ट करते हुए यहाँ पर इस तरह से पिन अप कर देंगे। तो पिन अच्छी तरह से आप लगाइएगा ताकि ये खुले नहीं। तो अब हमने क्या करना है कि
तो हमने बड़ी वाली साइड हिजाब की छोड़ी थी, उसको भी हमने इसी तरह से उठाना है और ऑपोजिट डायरेक्शन में इस तरह से रख देना है। पीछे से इसको ला के आगे हमने पिन अप करना है। यहाँ पर आप हिजाब पिन ही यूज़ करिएगा इसको पिन अप करने के लिए, क्योंकि ये बाहर वाली साइड है और ये काफ़ी नज़र आती है। तो अगर आप यहाँ पे सेफ्टी पिन लगाएंगे तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। और यहाँ पे लाइट इशू काफ़ी आ रहा है, पता नहीं क्या सीन हुआ था कैमरा के साथ। खैर, अब जी आप देख सकते हैं कि काफ़ी नीटनेस आ गई है। अब जहाँ से आपको रफ़ लग रहा है ना अपना हिजाब, आपने वहाँ से इसको ठीक करते जाना है फिंगर्स की हेल्प से। और यहाँ पे आपने कहीं भी कोई पिन नहीं लगानी। अगर आपको बहुत लूज़ लग रहा है कहीं पे तो आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। अब हमने क्या करना है, अपनी नेक को कवर करने के लिए पीछे से एक इसका पार्ट उठाना है हिजाब का और उसको आगे लाकर इस तरह से पिन अप कर देना। अपने कपड़ों में से निकाल के फिर इसको पिन अप करिएगा ताकि ये बिल्कुल भी यहाँ से मूव ना करे। तो हमारा हिजाब जो है वो काफ़ी हद तक डन हो गया है। इसी तरह पीछे से भी हम एक लेयर उठाएंगे और आगे ला के इसको बैलेंस करने के लिए रख देंगे। और अब जितनी भी हमने जो है वो नीटनेस आनी है तो भाई हिजाब हमारा हो गया है डन। तो ये है हिजाब की ओवरऑल लुक। तो अगर किसी ने इसके आगे Nikab भी करना हो तो हमने क्या करना है कि नीचे से एक लेयर उठानी है और इस तरह से इसको ऊपर वाली साइड पे लाकर पिन अप कर देना है। यहाँ पे भी आप सेफ्टी पिन लगा सकते हैं, लेकिन मैं आपको कहूँगी यहाँ पे भी आप जो है वो हिजाब पिन ही यूज़ करें। तो एक पिन जो है वो हम लेफ़्ट साइड पे लगाएंगे और उसके बाद हमने दूसरी पिन जो है वो राइट साइड पे लगानी है। और पिन को इतने अच्छे तरीके से लगाना है कि ये बिल्कुल भी यहाँ से मूव नहीं करना चाहिए, वरना तो Nikab आपका थोड़ी देर में ही उतर जाएगा। तो नहीं जी, हिजाब हमारा कंप्लीट Nikab के साथ। तो ये थी आज की मेरी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल हो तो ज़रूर लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में।